एक्सपोर्ट पूर्मोशन कॉंसिल फार हेंडी क्राफ्ट के सी ओ ए मिंबर और सेंट्रल जोन के कन्वीनर नभील एमद ने कमल सोनी को ईपी सी एच का वाइस चेर्मेन और नीरच खन्ना को सी ओ ए मिंबर चुने जाने पर दिली मुबारक बात पेश की है नभील एमद 16 अक्तूबर की रात को होटल हॉलिडे रीजिंसी में M.H.E.A. तथा यसकी और से आयोजित भवे अभिनंदन समारों में भाग लेने के बाद सिटी चैनल के साथ बातचीत कर रहे थे विदित हो के मैसर्स नवाब रीजिंसी रामपुर रोड मुस्तफाबाद मुरादबाद के पार्टनर नभील एमद नहायत खुशखलाग मिलंसार और वेवारिक इनसान है यही कारण है कि उन्हें पहली बार 2019 में सी ओ ए सदस्पत का चुनाव लड़ा और अच्छे बहुमत के साथ ईपी सी एच की पिर्शासनिक समीती के सदस चुन लिए गए इसके बाद अब 12 अक्टूबर 2020 को दिली में आयो जित ईपी सी एच की पिर्शासनिक समीती की 172 मीटिंग में उन्हें ईपी सी एच के सेंटरल जोन का कनवीनर चुनकर ना सिर्फ उनकी जिम्मेदारियों बलके उनके कदमे भी इदाफा कर दिया गया विभिन प्रश्णों के उत्तर में मिश्टर नबीन ने कहा कि उन्हें सेंटरल जोन के कनवीनर की हैसियत से जो जिम्मेदारी सौपी गई है वो उसे पूरी जिम्मेदारी से निभाने की भरपूर कोशिश करेंगे उन्होंने कहा पहले तो मैं तमाम शेहर के निभियातों को बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहूंगा जिन लोगों ने मुझे CEO मेंबर बनाकर EPCH में पहुचा आया और दूसरा मैं नीदा इसमना जी को बहुत बहुत दिल के कहराईयों से मुबारक बात देना चाहूंगा जो EPCH के अभी जो चनाव हुए हैं उसमें वो जीत कर EPCH as a CEO मेंबर पहुचे हैं और इसी कड़ी में मैं कमल सुनी जी को भी बहुत हार्दिक बढ़ाई देना चाहूंगा वो EPCH के वाइस चेर्मन बने आगे जो जिम्मेदारी मुझे दी गई है as a regional convener उसको मैं पूरी कोशिश करूँगा पूरा प्रियास करूँगा कि बाखुबी उससे निवाया जाए और यहां इंडस्ट्री की जो समस्याएं जो परशानी है उसको as a team उसको सुलज़ाया जाए उसको उसका समधान किया अ आगे एपी सीएच में कई जिम्मेदार लोग मुरादबाद से हो गए जैसा कि अभी आपने नाम लिया कमल खोनी जी है लीरज घना जी है आप है और भले ही वो दूसरे गुरूप से तालुक लगते हैं लेकिन शरत बंसल साब भी हैं हमन जुनेजा जी भी हैं तो इसका आ एक एपी सीएच का प्लेटफॉर्म हम यूज कर सकते हैं सरकार तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं और जब एक ही शहर से पांच लोग एक ट्रेट सेम ट्रेट के वहां पहुंचेंगे अपनी बात पहुंचाएंगे तो मैं समझता हूँ उसका जादा असर होगा हाल फिलहा टावर मीटिंग्स चल रही हैं एपिसेच के मातियम से हम लोगों ने यह आप यह बात सरकार तक पहुंचाई है और इसकी मीटिंग्स चल रही है और इंशाला जल्द बहुत जल्द इसका कुछ ने कोई समस्या का समधान होगा अगर किसी निरिया तक भाई को को कुई दिक कर सकते हैं हमारे phone numbers ने हमारे mails हैं उससे हमें contact कर सकते हैं और एक आखरी सवाल यह है कि अगर माली यह कोई ऐसा शखस है कि जिसने किसी वज़ा से आपको वोट नहीं दिया या support नहीं किया तो क्या उसकी समस्या को भी सुनेंगा वेलकुल साब हमें जिसने वोट दिया उस ची यह समस्या है लहाजा उसके हल के लिए आप कोशिश करेंगे कोई अपील करना चाहेंगे इस मौके पर आने वाला वक्त जो है तियुहारों का है दसेरा है नवरात रहें सीपावली है एद मिलाद नभी है हमारे शहर की तहजीब गंगा जमनी तहजीब है तो इस मौके अबर आप क्या अपील करना चाहिए मैं शहर मौदबात के वासियों से यही अपील करूँगा बलके पूरे देशवासियों से यह अपील करूँगा कि सारे तोहर दशेरा दिवाली आपस में मिल भूर कर बनाए और शहर देश के शांती को बनाए रखें यही मेरी अपील है पय초 वी आ दो जा को कि फ़गा ि बामका जा को कुछिए से आलैों कि महान।